Hello everyone, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, एक गुड न्यूज़ है आप सभी कैंडिडेट के लिए vacancy रिलीज कर दी गई है परमाणु ऊर्जा विभाग की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, DAE यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी की तरफ से आप सभी ITI diploma degree candidate के लिए vacancy, गवर्नमेंट जॉब sarkarinaukari की ज़बरदस्त vacancy रिलीज कर दी गई है, जो कि ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। परमाणु ऊर्जा विभाग बहुत बड़ा विभाग है। अगर इस डिपार्टमेंट में sarkarinaukari करने का मौका मिले तो बहुत सारे कैंडिडेट के लिए ड्रीम होता है इस विभाग में नौकरी मिल जाए। सैलरी की टेंशन मत लो, बहुत अच्छी खासी सैलरी रहने वाली है। चलिए डिटेल notification वाइज डिस्कस करते हैं, कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, selection process क्या होगा। सभी ITI diploma degree candidate सभी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, वहां पर इसका notification आपको मिल जाएगी और न्यू अपडेट आपको वहां पर प्रोवाइड की जाती है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं और कमेंट में ज़रूर बता देना आपका ट्रेड और ब्रांच कौन सा है, ताकि हमें पता चले कौन-कौन से ट्रेड के स्टूडेंट ज़्यादा जुड़े हैं और ट्रेड से रिलेटेड कोई जॉब की अपडेट आती है तो हम आपके लिए ज़रूर वीडियो लेकर आएंगे या टेलीग्राम में ज़रूर शेयर करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो गाइज, ये है vacancy. Vacancy निकाली गई है TIFR यानी कि Tata Institute of Fundamental Research. ये परमाणु ऊर्जा विभाग में आती है, यानी यहीं पर रिक्वायरमेंट है। अलग अलग पोस्ट पर vacancy निकाली गई है, देख सकते हो। डिटेल notification डिस्कस करते हैं, जो लास्ट डेट है 2 दिसंबर तक अप्लाई करने का। सो गाइज, ये official notification Tata Institute of Fundamental Research, ये vacancy है। Vacancy है totally government of India of nuclear science and mathematics and deemed university lead करती है। गवर्नमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर में आता है। मुंबई में आपका जॉब लगने वाला है। पोस्ट आप देख सकते हो, जैसा कि मैंने आपको बता दी है कि देख सकते हो किस तरह की पोस्ट रिलीज की गई है। एज की बात करूं तो 18 साल से लेके अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग देखने को मिल जाएगी। 28 साल, 33 साल, 43 साल बताई गई है। सैलरी देख सकते हो, एज है 40 साल, जिसमें एज ज़्यादा है, जाहिर से जिसका एज ज़्यादा होगा उसको एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा, उसकी सैलरी भी हाई रहने वाली है। देख सकते हो। पोस्ट डिस्कस करते हैं, जितने सबके पहले जितने भी पोस्ट हैं ग्रेजुएट पास होना चाहिए, विथ 60% चाहिए। Diploma डिग्री सर्टिफिकेट आप कर रखी है तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस चाहिए, written test and skill test के माध्यम से सिलेक्शन होगा। साइंटिफिक ऑफिसर की vacancy है, जिसमें फुल टाइम बीई बीटेक कर रखी है, विथ सिक्सटी परसेंट मार्क के साथ अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर साइंस या आईटी के फील्ड में होना चाहिए और मिनिमम टू से थ्री ईयर एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगी गई है। नेक्स्ट साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट है, यहाँ पर full time diploma engineering pass out चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में विथ सिक्सटी परसेंट मार्क के साथ। अदरवाइज साइंस से ग्रेजुएट कर रखी है, फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, अप्लाइड फिजिक्स तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर टू ईयर की एक्सपीरियंस मांगी गई है। नेक्स्ट साइंटिफिक असिस्टेंट बी की पोस्ट है, जिसमें Diploma मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान दें, एक्सपीरियंस मांगी गई है बट ये फ्रेशर भी एलिजिबल है क्योंकि जीरो से टू ईयर एक्सपीरियंस रखी गई है। नेक्स्ट जूनियर इंजीनियरिंग बी की पोस्ट है, यहाँ पर Diploma मैकेनिकल या मेट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं। बेसिक कंप्यूटर स्किल होना चाहिए, सब में रिटन टेस्ट के माध्यम से सिलेक्शन होगा। नेक्स्ट एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की पोस्ट है, इसमें ग्रेजुएट पास होना चाहिए पचपन परसेंट मार्क्स के साथ। मिनिमम फाइव ईयर की एक्सपीरियंस मांगी गई है। जितने भी हैं सब में ग्रेजुएट की डिग्री मांगी गई है। नेक्स्ट है सुपरवाइजर की आपकी कैंटीन में पोस्ट है, थ्री ईयर डिग्री होनी चाहिए, होटल मैनेजमेंट में कर रखी है, मिनिमम टू ईयर की एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट सुपरवाइजर की, जिसमें भी सब में ग्रेजुएट मांगी गई है। अब बात करते हैं ITI के बारे में। सबसे पहले पोस्ट है लेबोरेटरी असिस्टेंट की। यहाँ पर एनटीसी यानी नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट आपने ITI पास आउट साठ परसेंट मार्क होनी चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। बट यहाँ पर टू ईयर की एक्सपीरियंस होनी चाहिए। और आपने एनएससी कर रखी है यानी अप्रेंटिस टेंथ पास करके आपने ITI किया है और एनएससी कर रखी है तो आपको ओनली वन ईयर की एक्सपीरियंस की ज़रूरत है। अदरवाइज आपने अप्रेंटिसशिप नहीं किया है तो टू ईयर की एक्सपीरियंस चाहिए। नेक्स्ट है लेबोरेटरी असिस्टेंट बी की, यहाँ पर भी ITI मांगी गई है, आरएसी के लिए vacancy है। नेक्स्ट vacancy क्लर्क की है, जिसमें ग्रेजुएट मांगी गई है। वर्क असिस्टेंट की vacancy है, एसएससी यानी टेंथ पास और वन ईयर की एक्सपीरियंस मांगी गई है। प्रोजेक्ट ऑफिसर में डिग्री होनी चाहिए।
जिसमें बीई बीटेक कर रखी है, कंप्यूटर साइंस या फिर आईटी के फील्ड में रही तो पोस्ट डिटेल ज़्यादा से ज़्यादा पोस्ट नहीं है। परमाणु ऊर्जा विभाग है, जिस तरह की पोस्ट है ज़रूर अप्लाई करें। ध्यान दें, जो पोस्ट है आपकी मुंबई में पोस्टिंग होगी, एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म आपको 2 दिसंबर से पहले फॉर्म आपको फिलअप करनी है, ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। जितने भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे प्रिंट आउट निकाल कर और डॉक्यूमेंट के साथ 2 दिसंबर से पहले दिए गए एड्रेस पर भेजना है। ये vacancy की पूरी डिटेल है, जो भी एलिजिबल हैं ज़रूर अप्लाई करना। थ्री ईयर की vacancy है, सरकारी विभाग है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर अप्लाई करें। कुछ डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो। आई होप कि वीडियो अच्छी लगी। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।